नमस्कार दोस्तों, PagarBook में आपका स्वागत है और अब हम देखेंगे दैनिक सैलरी स्टाफ का हिसाब कैसे करना है। सबसे पहले स्टाफ जोड़ते हैं और यहाँ पर नीचे स्टाफ का मोबाइल नंबर डालेंगे और सैलरी पेमेंट का तरीका चुनेंगे दैनिक और आगे बढ़ेंगे। स्टाफ की दैनिक सैलरी हम यहाँ पर एंटर करेंगे। स्टाफ का महीना कैसे चलता है वो तारीख हम यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। ओपनिंग बैलेंस अगर कुछ है तो वो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, पहले का बकाया या एडवांस हम यहाँ पर लिख सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं दैनिक सैलरी स्टाफ की प्रोफाइल बन चुकी है। बहुत सारे ऑप्शंस है, हाजिरी लगाएं, सैलरी स्लिप, पेमेंट जोड़े, बोनस ओवरटाइम, लोन हिसाब, जुलाई सैलरी, जुलाई payments, पिछला महीना जोड़े और ऊपर राइट साइड में पेन वाला आइकॉन है, वहाँ पर क्लिक करेंगे तो प्रोफाइल एडिट कर सकते हैं। स्टाफ का नाम, मोबाइल नंबर या शिफ्ट घंटा एडिट कर सकते हैं। स्टाफ का स्टेटस मतलब खाता चालू है या बंद, वो यहाँ पर देख सकते हैं और खाता बंद करना है कुछ दिनों के लिए तो वो भी हम यहाँ से बंद कर सकते हैं। हाजिरी हिसाब शेयर कर सकते हैं व्हाट्सएप पर और नीचे बटन है डिलीट, डिलीट स्टाफ, उस पर क्लिक करेंगे तो ये स्टाफ डिलीट कर सकते हैं। हाजिरी लगाए में जाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली उपस्थित ऐसी हाजिरी लग जाती है क्योंकि आपका टाइम और एफर्ट्स बचाने के लिए, लेकिन ये आप चेंज कर सकते हैं। हाफ टाइम या अनुपस्थित या फिर कुछ ओवर टाइम जोड़ना है, लेट फाइन जोड़ना है, छुट्टी जोड़नी है या फिर नोट लिखनी है तो वो भी आप लिख सकते हैं। और पर जो भी एंट्री आप कर सक करते हैं उसकी अगर स्टाफ को SMS में इंफॉर्मेशन भेजनी है, स्टाफ को इसका SMS जाना चाहिए तो यहाँ पर ये ब्लू टिक मार्क होना चाहिए, तभी आप जो भी एंट्री करेंगे उसका SMS स्टाफ के मोबाइल नंबर पर चला जाएगा। इसके साथ है पेमेंट जोड़ें, यहाँ पर आप जो भी पेमेंट करते हैं उसकी राशि एंटर कर सकते हैं और जो भी डेट है वो, और इसे सेव कर सकते हैं। तो ये आप जुलाई payments में देख सकते हैं और इसे अगर एडिट करना है तो यहाँ से एडिट कर सकते हैं या फिर डिलीट भी करना है तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद बोनस ओवरटाइम, कुछ ओवरटाइम किया है तो वो एक घंटे का ओवरटाइम कितना है वो हम यहाँ पर डालेंगे, कितने घंटे उसने ओवरटाइम किया वो, और ओवरटाइम जोड़े पर क्लिक करेंगे, कैलकुलेशन ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो ये हम देख सकते हैं सैलरी में, यहाँ पर आप देख सकते हैं ओवरटाइम आ चुका है। बोनस जोड़ना है तो वो भी हम यहाँ पर जोड़ सकते हैं, जो भी तिथि है वो, और डिस्क्रिप्शन अगर कुछ डालना है तो वो बोनस जोड़े पर क्लिक करेंगे और ये भी जुलाई सैलरी में आपको दिखाई देगा।
लोन अगर आपने कुछ दिया है आपके स्टाफ को, वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं, जो भी तिथि है वो, और किस लिए लोन दिया ये अगर आपको लिखना है तो वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। लोन डाल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये एंट्री आ जाएगी। लोन काटना है तो लोन काटे पर क्लिक करेंगे। कौन से सैलरी से, तो जुलाई सैलरी से यहाँ पर एक ऑप्शन आता है। पिछला महीना जोड़ेंगे तो यहाँ पर पिछला महीना भी आ जाएगा, मतलब जून सैलरी, तो वो भी यहाँ पर आ सकता है। डिस्क्रिप्शन हम यहाँ पर डाल सकते हैं। लोन काटेंगे तो यहाँ पर लोन कट जाएगा। और अगर मुझे और लोन डालना है और मैंने पाँच हज़ार का लोन दिया है तो लोन डाले पर फिर से हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो भी नई रकम है तो वो, और जो भी तिथि है वो, डिस्क्रिप्शन अगर कुछ रहेगा तो वो, और लोन डाले पर क्लिक करेंगे। ऐसे आप ये ट्रांजैक्शन की एंट्री यहाँ पर कर सकते हैं। और इसका अगर रिपोर्ट निकालना है तो ऊपर राइट साइड में सर्कल है, वहाँ से लोन का रिपोर्ट डाउनलोड कर सकते हैं। सैलरी स्लिप आपको डाउनलोड करनी है तो यहाँ पर फुल स्लिप या संक्षिप्त ऐसे दो रूप में आप सैलरी स्लिप डाउनलोड कर सकते हैं या शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर आप डेट भी सिलेक्ट कर सकते हैं और डाउनलोड या शेयर कर सकते हैं। पिछला महीना जोड़ें, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको दिखाई देगा महीना जोड़ने पर आपका बकाया राशि में पिछले महीने की सैलरी जुड़ जाएगी। महीना जोड़ने के बाद पिछला पिछले महीने का पूरा पेमेंट भी जोड़ें। सेव करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जून क्लोजिंग बैलेंस छः हज़ार, बकाया क्लियर, बकाया राशि यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो हमें छः हज़ार पूरा पेमेंट करना है क्योंकि पूरा पेमेंट हमने कर दिया है, तो ये यहाँ पर हमें क्लियर करना है। तो यहाँ पर हम छः हज़ार डाल देंगे क्योंकि मैंने ये जून का पेमेंट कर दिया है। तो जून की जो भी पेमेंट की डेट है वो हम सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर ये सेव कर देंगे। तो आप देख सकते हैं जून क्लोजिंग बैलेंस ज़ीरो हो चुका है। अगर मुझे पिछले महीने की हाजिरी लगानी है तो मैं हाजिरी में जाऊंगा। ऊपर जुलाई दिख रहा है तो उसके बाजू में छोटा एरो है, वहाँ पर क्लिक करने के बाद जून लोड हो जाएगा और यहाँ पर मैं जो भी हाजिरी है वो लगा सकता हूँ। इसके साथ ही अगर आपको और कोई हेल्प चाहिए तो PagarBook app के होम स्क्रीन पर हेल्प बटन है, वहाँ पर मैसेज भेजिए, आपको हेल्प मिल जाएगी। धन्यवाद।